Hello everyone, welcome और welcome back to my channel easy life with Varsha. तो हाजिर हूँ मैं एक नए प्रोडक्ट का रिव्यू लेकर। आज का जो मेरा प्रोडक्ट है वो है Olivia face wash, Olivia golden glow face wash, जो कि आपके स्किन को ब्राइटन अप करता है, रेडिएंट करता है और ये है। तो आज हम बात करेंगे इसी के बारे में। तो बिना देरी के वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक बार फिर से बोलना चाहूंगी कि प्लीज़ अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और दूसरों के साथ भी, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो ये जो facewash है ये है Olivia face wash for radiant skin, golden glow, gold, chandan and turmeric से मिलकर बना है। 60 एम एल का ये पैक है, एक छोटा पैक भी आता है, अगर आप चाहें तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं पहले ट्राई करने के लिए। तो काफ़ी अच्छा facewash है ये, आपको इंस्टेंट ग्लो दे देता है आपके फेस पे। है तो ये facewash ही, लेकिन आफ्टर यूज़ आपको ऐसा लगेगा कि हाँ एक इंस्टेंट ग्लो आया है। तो बात करूँ इसकी प्राइस की मैं, तो प्राइस इसका है देखिए 60 रुपीज़ का है। 60 एम एल की बॉटल है, सॉरी बॉटल बोल रही हूँ मैं, 60 एम एल का ट्यूब है ये, ट्यूब फॉर्म में आता है इस तरीके का। इसके ऊपर किसी तरह की पैकेजिंग नहीं होती, इसी तरीके से ये दिखता है, इसी तरीके से आता है। और 60 एम एल 60 रुपीज़ का है ये। इसकी सेल्फ लाइफ की बात करूँ तो 26 है। गोल्डन ग्लो face wash, इसमें देखिए लिखा हुआ है enrich with 4 carat gold, Olivia golden glow face wash penetrate deep into the skin and clean skin pores. तो ये डीपली स्किन के अंदर जाकर स्किन के पोर्स को क्लीन करता है and it effectively exfoliate and rejuvenate skin, giving it soft, smooth and shiny texture. Mix with the skin whitening combination and chandan and turmeric. तो ये इनके जो मेन इंग्रेडिएंट हैं वो है gold and chandan and turmeric. तो it helps reduce dark spots and clear dull skin. अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डल हो गई है, आपकी स्किन पर डार्क स्पॉट्स हैं, तो उसको भी क्लीन करता है। Get radiant that makes everyone stop and stare. तो मैं आपको बता दूं, क्योंकि मैं इसको यूज़ कर रही हूँ, ये हाफ ख़त्म हो चुका है, इतना ही बचा होगा, बाकी तो ख़त्म हो चुका है। तो हल्दी और चंदन, जैसा कि हम सब जानते हैं, हमारे स्किन के लिए हल्दी और चंदन बहुत इफेक्टिव होता है। साथ ही साथ इसमें गोल्ड के भी कुछ, मतलब 24 गोल्ड भी मेंशन किया गया है। तो हमारी स्किन के लिए काफ़ी अच्छा है ये, जिन लोगों को हल्दी चंदन सूट करता है। वैसे तो इसमें मेंशन है कि ये allskintype है, सभी तरह के स्किन वाले इसे यूज़ कर सकते हैं। मैं बात करूं डार्क स्पॉट्स की, तो स्पॉट्स तो नहीं बोलूँगी मैं, लेकिन हाँ ये आपकी डल स्किन को ज़रूर रिजुविनेट करता है, डल स्किन को मतलब स्किन को स्मूथ, शाइनी तो सॉफ्ट तो बनाता ही है, साथ ही साथ एक इंस्टेंट ग्लो आता है। तुरंत यूज़ करने के बाद आपको ऐसा लगेगा कि हाँ गोल्डन ग्लो, जैसे कि हम फेशियल वगैरह या फिर आप मास्क वगैरह यूज़ करते हैं उसके बाद जो ग्लो आता है सेम वैसा ग्लो आपको इस आपको इस facewash की यूज़ करने के बाद लगेगा। तो काफ़ी इफेक्टिव है, मतलब एज अ facewash आप दिन में दो तीन बार यूज़ कर सकते हैं। मुझे काफ़ी अच्छा लगा, इसलिए मैंने सोचा मैं इसका रिव्यू आप सबको देती हूँ। तो स्किन को रेडिएंट बनाता है, ये सच है, और क्लियर मतलब साफ़ सुथरा अंदर से क्लीन करता है, स्किन आपकी काफ़ी रेडिएंट हो जाती है यूज़ करने के बाद, काफ़ी रेडिएंट लगती है। डार्क स्पॉट्स वगैरह तो मुझे नहीं लगता कि ख़त्म हो जाएंगे, हो सकता है कि हाँ थोड़े लाइट हो जाएं, मतलब अगर बहुत ज़्यादा दाग धब्बे आपके फेस पे हैं तो इसको यूज़ बार बार यूज़ करने के बाद वो हो सकता है थोड़े से लाइट हो जाएं, जो डार्क डार्क अगर दाग धब्बे हैं तो वो लाइट हो जाएंगे। लेकिन काफ़ी ग्लोइंग है, टेक्सचर भी काफ़ी अच्छा है। अभी आप बात करते हैं, मतलब मैं इसको दिखा देती हूँ कि ये दिख आपको इस तरीके से पाँच से सात मिनट तक एक पतली सी लेयर आपके फेस पे लगाना है। पाँच से सात मिनट तक हल्के हाथों से रब करना है। काफ़ी फॉर्मिंग है ये, काफ़ी फॉर्मिंग facewash है, मतलब बहुत अच्छे से फॉर्म क्रिएट कर देता है और स्किन को अच्छी तरीके से स्मूथली क्लीन कर देता है। और फ्रेग्रेंस इसकी बहुत अच्छी है, फ्रेग्रेंस आपको बहुत पसंद आएगी। चंदन वाली खुशबू है इसमें, जैसे कि आ, संतूर साबुन होता है ना, उसकी जो खुशबू होती है सेम वैसी फ्रेग्रेंस इसकी भी है, क्योंकि इसमें चंदन है ऑब्वियसली, चंदन और टर्मरिक है। और ग्लो की बात करूं तो मैं इसी को आपको क्लीन करके दिखाती हूँ। मैंने जैसे कि आपको बताया कि एक इंस्टेंट ग्लो देता है, तो एक्चुअली ये इंस्टेंट ग्लो देता है। और फॉर्मिंग तो इतना ज़्यादा है कि आप देखिए मैंने अभी तक पानी इस पे यूज़ नहीं किया है और इसका फॉर्म देखिए। और मैं थोड़ा सा आपको पानी इस पे डाल के फिर आपको दिखाती हूँ कि कितना ज़्यादा फॉर्मिंग है ये। बहुत थोड़ा सा पानी लिया था मैंने, बहुत ज़्यादा मैं यूज़ भी, इसको मैं आपको क्लीन करके दिखाती हूँ और आप मेरे हाथ का ही कलर देखिएगा, मतलब तुरंत के तुरंत ही काफ़ी अच्छा इफेक्ट, काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है ये। आपको मैं मेरे हैंड्स को क्लीन करके दिखाती हूँ। आप फॉर्म देख रहे हैं इसका कितना ज़्यादा फॉर्मिंग है ये, बहुत ज़्यादा फॉर्मिंग है, बहुत अच्छी खुशबू है और इसकी खुशबू काफ़ी देर तक ऐसी ही रहती है। मैं आपको अपने हाथों को क्लीन करके दिखाती हूँ, आप मेरे हाथ देख सकते हैं।
तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है ये, मुझे काफ़ी पसंद आया, इसलिए मैंने इसका रिव्यू किया। तो आप allskintype है, सारे स्किन वाले यूज़ कर सकते हैं। अगर आप भी ऐसा कोई facewash ढूंढ रहे हैं जो इंस्टेंट ग्लो दे, साथ ही साथ फ्रेग्रेंस भी काफ़ी अच्छी हो और फॉर्मिंग हो, तो ये काफ़ी अच्छा है, आप यूज़ कर सकते हैं, सभी स्किन वाले इसे यूज़ कर सकते हैं। सो, उम्मीद है आप सबको वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।